शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें और मैं उसके याँ नौकर हुआ करता था मगर इसको धंदा करना नहीं आया और आज मेरे याँ नौकर है बाबा धंदो में च्छाए जो मौका हाथ में आवे न उसे जाने नहीं देना चाहिए नई तो हालत ऐसी हो जाती है सर मैं आपसे ही सीखने की कोशिश कर रहा हूं यौरे गुड बॉय यौरे गुड बॉय अब देखे ना आप ही की मदद से मेरी फैक्टरी फिर से चल रही है रहुल बड़ी आज तेरा दिन बहुत अच्छा है पूछो कैसे कैसे अभी देखो बाबा मैं जूले लाल की कसम खा कर कैता हूं कि मैं तेड़े को बड़ बात करने वाला था तेड़े को फुट पात पे लाने वाला था मगर मैंने किया नहीं सर यह तो आपका बड़ पन है यह तो तुछ दिन गया यहां से और मेरी बेटी आ गई बेटी अरे हां मुझी इकलती बेटी उसने मुझे बताया है कि तुम दोनों पुड़ाने दोस्त हो अड़ी बाबा दोस्ती का मतलब तो मैं भी जानता हूं मैंने इतने साल पापर थोड़ी वेले हैं बड़ी दोस् दूसरे को पसंद करते हो चाहते हो नहीं यह सच है कि हम एक दूसरे को जानते हैं लेकिन अरे बाबा शर्माता क्यों है बड़ी मुख्य अपनी बेटी की पसंद मंजूर आए चलो इस दोस्ती को रिष्टे में बदल देते हैं अगले संदे तुमारी सगाई करवा देता चलो हाथ मिलाओ यह बड़ी बार बार ऐसा मौका नहीं मिलेगा तुने देखा है वो जाय देकर गया था अड़ी बाबार राहुल जब मार्कीट में मालूम पड़ेगा कि तुमेरा जवाई है तिरे को लोग काम देंगे मुखा तेरी तो जिन्दकी बन जाएगी और मालू क्यों क्यों कि साड़ी दुनिया जानती है कि बिद्नानी सेठ अपनी बेटी की खुशी के लिए कुछ भी कर सकता है अगर वैजनती का क्या होगा वो मुझे प्यार करती है और मैं भी उसे प्यार करता हूं क्या यह सच नहीं हाँ शायद मगर मैंने उसे कोई वादा नहीं किया है मैंने उसे कुछ कहा तक नहीं और इस वक्त मुझे अपने बारे में नहीं बच्चों की खुशी के बारे में सोचना चाहिए उनके बविश्या के बारे में सोचना चाहिए और उनकी खुशी और बविश्च के लिए मैं माया से शादी कर लू यही ठीक रहेगा सुनिए अभी तक सुए नहीं क्या बात है कुछ ही है क्या कि मैं कुछ नहीं कुछ नहीं कर देखो मैं मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है अब जो हमारी शादी होने वाली है तुम्हारा यह जान लेना बहुत जरूरी है कि मेरी सुर्वासी बेहन के तीन बच्चे हैं जो मेरे साथ रहते हैं और जो लड़की मुझसे शादी करेगी उसे भी उतनी प्यार देना पड़ेगा उन बच्चों को जितना के मैं देता हूँ अफकोस ढालें जो भी तुम्हें प्यारा है वो मुझे भी प्यारा होगा तुम जैसा चाहोगी वैसा ही होगा बस तो आज शाम तुम घर आजाना और बच्चों से में लेना शो आठ बच्चे आजाओं हुआ यह तो बताईये मामा जी कौन होने वाला है देखो तुम लोग मेमान के सामने ठीक से रहना हाई हाई बच्चों यह माया माया यह विकी हाई यह मुनी हाई और यह सनी हाई और यह कौन है रहुल इनसे भी मिलाव माया यह वेजनती है वेजनती यह माया नमस्ते नमस्ते यह यहाँ वेजनती बच्चों की गवर्नस है गवर्नस यह कहो न यहां की नौकरानी है यह नौकरानी नहीं है यह हमारी दिली है मुझे भूक लगी है काना खालें करेंग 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 औरे वह हैं तुम्हारी नौकने खाना तो बहुत अच्छा बनाती है मैं होटल से मगवा है मैंने अच्छा तो तुम यहां क्या करती हूं वह में अच्छी है ना इसलिए वह रहती है और जो हमें अच्छा नहीं लगता हम उसे इस घर में नहीं रहने दें क्यों विकी शानी तुमसे किती दर वक आये के खाना काते वक्त बात नहीं करते चलो खाना का लेकिन राहूल शादी के बाद तो हमें खाना पकाने वाला रखना पड़ेगा ना हाँ मैं बताने वाला था के मेरी माया के साथ मंगनी होने वाली है और फिर शादी अड़ी बेटी तेरा डिनर कैसा था दिनर तो अच्छा था पापा लेकिन राहूल के साथ उसकी बैन के तीन बच्चे भी रहते हैं वो मुझे नहीं अच्छे लगे मैं क्या शादी के बाद उस भीरबार में रहूंगी अड़े बाबा फिकर क्यों करती है पहले शादी तो कर उसके बाद तीनों बच्चों का हास्टल बेज देंगे हाँ पापा ऐसा जुरूर करना बरना मैं वहां बहुत बोर हो जाओंगी अरे तू फिकर मत कर तिरह पापा है नहीं चल ले पापड़ खा पापड़ खा बेटी हाँ वेड़ी गुद लाओ छोड़ो मुझे दो न नाराज होना मतसे हां नहीं मैं जानता हूं मुझे तुम्हें पता देना चाहिए था माया के बारे में क्यूं मुझे पताने की क्या जरू थे मैं तो नौक्रा नी हुना घर की क्यार नी थे।